agniveer को देखिए, कैसा स्कीम है, आप जानते होंगे। ये, आप माताएं अपने बेटों को भेजते हैं सरहद पे देश की रखवाली करने के लिए, और ये लोग क्या कर रहे हैं? सेना को ठेके पे दे रहे हैं। कह रहे हैं कि सेना की जो भर्ती है वो भी ठेके पे होगी। चार साल बाद पचहत्तर प्रतिशत लड़के वापस आ जाएंगे। फिर क्या करेंगे? किसी के ऑफिस में काम करेंगे, कहीं नौकरी ढूंढते हुए भटकेंगे। यहाँ के पहले कम से कम चार हजार लोग सेना में भर्ती होते थे। अब जो नया नियम आए हैं, आया है, उसके जरिए मात्र चार सौ पाँच सौ सेना में जा पाएंगे और उनमें से भी पचहत्तर प्रतिशत वापस आ जाएंगे चार साल बाद। बहुत स्पष्ट है, सत्ता में रहने के लिए चुनाव के समय आपके सामने कुछ भी कह डालेंगे, कुछ भी कह डालेंगे, कैसे कैसे बड़े बड़े वादे करेंगे, लेकिन जैसे ही चुनाव चले जाता है आपको भूल जाते हैं।